नमस्कार मैं देवर स्फागत है आपका आज के इस वीडियो में अभी हाल में ही दीन अप्रेल 2023 को स्टाफ सेलेक्शन कमेशन यानि SSC द्वारा कमबाइन ग्रेज़ट लेवल एक्जाम 2023 के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया जो भी वह इस परिक्शा की तयारी कर रहे हैं उनमें एक अलगी कुछी का महौल देखने को मिल रहा भला हो भी क्यों आखिर इतने समय से वे परिक्शा की तयारी भी तो कर रहे हैं परिक्शा चाहे जो भी हो सारे कैंडिडेट्स जो उस परिक्षा की तयारी कर रहे हैं वो परिक्षा से संबंदित किसी भी प्रकार की जानकारी लेने के लिए उस विभाग या आयोग या फिर उस परिक्षा से संबंदित किसी आधिकारिक वेबसाइट पर ही जाकर परिक्षा से जुरी जानकारी लेते हैं आम तोर पर हर कोई तो यही करता है जिस भी विभाग में भर्दी आई है या उस विभाग से सम्मंदित कोई भी जानकारी आई होग या विभाग को देनना होता है तो वो भी अपने आधिकारिक वेबसाइट या फिर किसी आधिकारिक अकाउंट का ही सहारा लेते हैं ताकि लोगों को उस सम्बंद में हर तरह की जानकारी मिल सके लेकिन आज के इस डिजिटल योग में ऐसे ही कई विभाग या आयोग के नाम पर साइट या फिर अधिकारिक अकाउंट बना कर लोगों को ठागी का सिकार बनाया जा रहा है अगर कोई भी साइट या फिर ओफिसल अकाउंट की जहासे में आ जाये तो वह वितिय या फिर वह गलत जानकारी का सिकार भी बन सकता है अभी स्टाफ सेलेक्शन कमिसन के तरफ से कमबाइन ग्रेजवेट लेवल एक्जाम के लिए SSE के तरफ से नोटिफिकेशन भी जारी किया गया जो बच्चे इस परिक्चा की तयारी कर रहे हैं उन बच्चों को भी जैसे ही इस नोटिफिकेशन की जानकारी मिली तो उन्होंने भी इस परिख्चा के संबंद में अधिक जानकारी लेने के लिए इसके ओफिसल वेबसाइट और अकाउंट पर गये जब उन्होंने ट्विटर के सर्च बटन पर SSE को सर्च किया तब उन्हें कई अकाउंट विभाग के ओफिसल वेबसाइट के नाम से मिले जब हमें भी इस बात का पता चला तो हमने भी इसकी परताल सुरू कर दी अब जानकर सायद हैरान हो जाएं लेकिन हमें एक ऐसा भी अकाउंट देखने को मिला जिसके लगवक 35,000 फॉलोवर्स थे और इस अकाउंट से किसी को भी फॉलो नहीं किया जा रहा था दरसल इस अकाउंट का यूजर नेम at the rate ssc underscore official double underscore के नाम से था इसके बायो में भी ssc के आधिकारिक लिंक को attach किया गया था साथी साथ ssc से संबंदित हर एक सूचना और उसे संबंदित हर तरह की जानकारी हमें अपडेट यहाँ देखने को मिली जिस तरह से इस अकाउंट को बनाया गया था और जैसे इस पर हर एक सूचना को अपडेट की जा रहे थे उसे देखकर हर कोई भी ब्रह्मित हो सकता था इसकी परताल करते वे हमने इसकी पुष्टी P.I.B. Fact Check पर भी की वहाँ भी इस अकाउंट को fake बताया गया साथी साथ इस बात की जानकारी भी दी गई कि S.I.C. का Twitter अकाउंट नहीं है P.I.B. Fact Check में इस बात को भी बताया गया था कि यदि आपको S.I.C. के संबंद में किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप S.I.C. के ऑफिसल वेबसाइट S.I.C. N.I.C. इन पर जाकर विजिट कर सकते हैं जो यूवाइस परिक्षा की तयारी कर रहे हैं वे भी भ्रहमित होकर ऐसे किसी फरजी आधिकारिक होने का दावा कर रहे अकाउंट को भ्रहमित होकर follow कर सकते हैं लेकिन ऐसे किसी भी अकाउंट को follow करने से या ऐसे किसी लिंक या साइट के जहांसे में आने से हो सकता है कि आपको वितिय नुकसान पहुचे या फिर आप किसी गलत जानकारी के सिकार हो जाएं यदि ऐसा होता है तो यह उन ग्युबाओं के लिए समवेदन सेल मामला हो सकता है यदि आप भी किसी ऐसे ही कतित तोर पर आधिकारिक होने का दावा के जारे अकाउंट को follow कर रहे हैं तो आपको भी साबधान होने की जरूरत है आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही है मैं साथ बने जाने के लिए आपका धन्यवाद